हर हर महादेव दोस्तों हगवान सिव के गर पहुँचकर एक भक्त ने कुछ ऐसा नजारा देखा कि उनकी आँख भक्ती से जलक पड़ी केलास मानसरोवर की यात्रा के बाद उनकी जुआ पर बस यही तीन सब्दे इन सब्दों के साथ उनकी जेहन में भोले की याद है दरसल केलास मानसरोवर की यात्रा के अदभुत नजारों ने न केवल उनमें अध्यात मिक्ता को ताकत दी बल्कि एकदम नजदीक से केलास के दरसन ने उन्हें इतना भावुक कर दिया कि उनकी आँखों से आशु चलक उठे ये पहला दल था जिसे प्रती बंधित चरण इसपर्श नामक जगह पर चाकर कैलास के दरसन करने का सोभाग्य मिला ये अवसर चैन्नई के मूल निवासी जयन थी मणी और उनके देहरादून में तैनात अपसर पती की बदौलत मिला जिनके परियास से चीनी अधिकारियों ने सत्रवे दल को चरण इसपर्श इस्थल तक जाने की अनुमती दी सायद दोकलंब विवाद सुलजने और पीम नरेंदर मोदी की चीन यात्रा के चलते भी चीनी अधिकारियों ने दर्या दिली दिखाई 14 अगस्त को मालपा में आई तभाई के बाद हेलिकाप्टर से सोलवे एवं सतरवे दल को धार्चुला से बुंदी और बुंदी से धार्चुला तक एयर लिफ्ट किया गया पिठोडा गड़ परेटक अवास करह में अमर उजाला से खास बात करते हुए चैन्थी मणी ने बताया कि मानसुरोवर के नजदिक पहुंसने पर पहले दिन 11 किलो मीटर की परिकर्मा की ये पूरी प्रक्रिमाइस तक सम्तल था यहां से करीब धाई किलो मीटर दूर चैन्थी परस नामक जवा पर जाने के लिए अनुरोद को चीने अधिकारियों ने मान लिया इसके बाद वे चैन्थ परस पहुंचे इससे पहले चैन्थ परस पहुंचने पर पोनी पोटर को ले जाने की भी अनुमती थी दो कलम विवाद सुलचने के बाद यहीं यातरा दल इस इस्थान पर जा सका चरण इस परस में पहुंचने पर लगातार बारिस और बर्पारी हो रही थी यातरी महिलाओं के वहाँ पहुंचने के बादल छटने लगे और केलास परवत एकड़म साफ नजर आया केलास इतना साफ दिखाई दे रहा था कि मानों वे उसको चूलेगे इसके साथ ही केलास परवत पर उनको एक आकरती देखी जो हूप हूप ओम की आकरती जैसी दिखाई दे रही थी ये भूले बाबा का ही परतीक था जो उन्हें दिखाई दे रहा था इसे देख भावावेश में सभी यात्रों की आँखे आशों से छलग उठी क्योंकि कैलास यात्रा केवल किसमत वालों को ही पराप्त होती है और उसमें भी भूलेनात के इस पवित्र परतिक को केवल भागिसाली लोग ही देख पाते हैं यात्रादल इस जगह पर रात आठ बजे तक रुके जेन्थी मणी बताती है कि चीन के इस हिस्से पर रात नौ बजे तक धूप रहती है जो की भारती शमया नुसार है कोहरा चटने से यात्रादल को ओम परवत के दर्शन हुए उन्होंने बताया कि यात्रादल की अनुपूटियों ने उनकी थकान को हर लिया था यहां जंगल पहाडी जलवायों से लेकर लोग सब कुछ अधभुथा चुनोंतियां भी थी मगर सिव का नाम और भुलंद होसले ने हर बाधा को पार लगाया यह यात्रादल के साक्षात महादेव से साक्षात काल था यात्रादल के सदस्य कुमाव मंदल विकास लिगम की और वस्ताव से भी अभी भूदू